हेलो गाइज, वेलकम तु माई रॉकिंग सपोर्ट यूटूब चैनल, तोडे आई विल शो यू हाउ टो कनेट उबेन्थु सर्वर योजिंग मोबा एक्स्टम अप्लिकेशन, तो मोबा एक्स्टम अप्लिकेशन से उबेन्थु सर्वर को कैसे कनेट करोगे, इस वीडियो क जैसे हम लोग दूसरा कोई भी थर्वर को कारेट करते हैं, उसका IP, यूजरनिम, पास्वर्ट से, यह पर भी मोबा एक्स्टम अप्लिकेशन से हम लोग दूसरा कोई भी थर्वर को कारेट कर सकते हैं, यूजिंग, आई भी, होस्टम, यूजरनिम, पास्वर्ट से, ठीक ह तो मैंने Ubuntu desktop application, desktop operating system को VM and workstation के अंदर install करके रखें और Ubuntu मेरा Windows PC पर मैंने Mobilextrem को install करके रखें तो Mobilextrem को कहां से download करना है, कैसी install करना है मैंने अलड़ी एक वीडियो को बना वीडियो बना के रखें वहां से आपको उसका link description box में आपको मिल जाएगा, ठीक है तो अभी हम लोग Ubuntu में जाते हैं यहां से हम लोग terminal open करेंगे तो dyn. के उपर क्लिक करो यहां से terminal यहां पर type करो terminal तो यहां पर terminal, terminal का icon दिख़ा है तो font का size increase कर देते हैं हम लोग अभी यहां से हम लोग पर IP चेक करेंगे इस machine का क्योंकि IP से हम लोग connect करते हैं दूसरा कोई server पर IP host name तो इसको copy करते हैं, mobile extension पर जाएंगे और यहां पर देखो session बोलके option icon देख रहा है, इसको पर click करो, next यहां पर SSH बोलके एक icon देख रहा है, इसको पर click करने है, then remote host name देना है, यहां पर हम लोग IP डायेंगे, उसके बाद specific username यहां पर देना है, तो इसको tick करके यहां पर username देना है, तो हम लोग का server का username है, देखो यहां पर और रूप है, तो कौन सा user अभी logged in है, वो कैसे पता चलेगा, वो यहां हम आई करोगे तो यहां पर देखो हम आई करोगे तो यहां पर देखो user का name दिख रहा है, ठीक है, तो इसी user से हम लोग connect करेंगे, ठीक है, copy करते है फिर से mobile extension पर जाएंगे, और default को delete करके यहां पर paste करेंगे, देन ok बटन के उपर click करेंगे तो देखो यहां पर connect नहीं हुआ, ठीक है, तो अभी हम लोग फिर से Ubuntu पर जाएंगे terminal को clear करेंगे और यहां पर लिखेंगे sshd, then paste enter करो, तो यहां पर बोल रहा है comment sshd not found but you can install with this comment, ठीक है, इसको copy करो और यहां पर इसको paste करो then paste enter करो, then यहां पर password देना है, user का then press enter, तो यहां पर installing हो रहा है, ओके, install complete हो गया, ठीक है, अभी इसका status हम लोग चेक करेंगे तो service, then press enter करो, तो देखो यहां पर active running दिख रहा है, ठीक है, क्यों करके end करो, यहां आईपी हम लोग का क्या था, आईपी हम लोग का 192, 168 198, 148 तो copy करेंगे, move by extreme पर जाएंगे, और इसको close कर देते हैं, उसके बाद session के session के उपर click करने है, stage के उपर click करने है, IP देना है, remote host के जगा, specific user के जगा है, यहां पर हम लोग और उप देंगे, then okay button के उपर click करेंगे, ठीक है, देखो, ठीक है, तो देखो, यहां पर Ubuntu 2.04 यहां पर देख रहा है, जो यहां पर हम लोग का installed है, ठीक है, PWD करते हैं, NS करते हैं, MI करते हैं, देखो, यहां पर और उपर देख रहा है, okay, that's it, टाटा बाई बाई बाई, stay home, stay safe,